नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप जहां भी होंगे बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, अभी जो है शिक्षा विभाग के द्वारा एक बहुत ही बढ़िया सूचना निकल के आई हुई है। इस सूचना के तहत कहा गया है कि शिक्षा विभाग में जो भी शिक्षा विभाग का जो अधीनस्थ क्षेत्रीय कार्यालय होता है उसमें जो है क्लर्क की भर्ती ली जाएगी। तो टोटल इसमें जो पोस्ट रखा गया है 670 पोस्ट यहाँ पर रखे गए हैं और इसके लिए जो कैबिनेट में 27 दिसंबर 2022 को मंजूरी भी दी गई है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर कैबिनेट के द्वारा क्या डिसीजन लिया गया है, इसके तहत जो है कि इनको फॉर्म फिल करने का मौका मिलेगा, कब से फॉर्म फिल होगा, किस तरह से सिलेक्शन हो सकता है, इस सारा जानकारी जो है वीडियो में क्लियर करके बताएंगे। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। देखिए, सबसे पहले आप देखेंगे कि जो भी कैबिनेट सेक्रेटरी का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है वहाँ से यहाँ पे जानकारी निकल के आया हुआ है कि बिहार में 670 पदों पे जो लिपिक होते हैं, जिनको आप इंग्लिश में क्लर्क बोलते हैं, तो भी अधीनस्थ क्षेत्रीय कार्यालय होता है उसमें भर्ती ली जाएगी। इसमें जो है तीन अलग-अलग प्रकार के पोस्ट रखे गए हैं। तो पोस्ट के रिगार्डिंग सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे, बताया गया है कि उच्च वर्गीय जो लिपिक होते हैं यानी क्लर्क होते हैं, उनका जो पोस्ट रखा गया है चार सौ बासठ पोस्ट यहाँ पर रखा गया है। उसके बाद हम प्रधान लिपिक की बात करें तो एक सौ इकसठ पोस्ट रखे गए हैं और वही जो है कार्यालय अधीक्षक का सैंतालीस पोस्ट यहाँ पे रखा गया है। टोटल जो है छः सौ सत्तर पोस्ट यहाँ पे रखे गए हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इसका कैबिनेट में मंजूरी दिलाया गया है तो उसके तहत यहाँ पे क्या कहा गया है। तो देखिए, इसमें कहा गया है कि और भी बहुत सारे यहाँ पे पोस्ट खाली थे, लेकिन इसमें से 670 पोस्टों के लिए जो यहाँ पे वैकेंसी निकाली जाएगी, यानी कि वैकेंसी आई नहीं है, अपकमिंग वैकेंसी है, जल्द ही इसके लिए वैकेंसी निकाली जाएगी। अब इसके बारे में ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन तो दिया नहीं गया है कि आखिर कब तक भर्ती आएगी, किस तरह से क्या होने वाला है, लेकिन कुछ पिछले भर्ती के आधार पे आपको हम जानकारी देना चाहेंगे। सबसे पहले हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो पिछली बार जो भर्ती ली गई थी उसमें जो है स्नातक यानी ग्रेजुएशन मांगा गया था। अगर आप बी ए, बी कॉम या फिर बी एस सी कर रखा है तो आप इसमें फॉर्म को फिल कर सकते हैं, जहां तक मैं समझता हूं, लेकिन कंफर्म नहीं है। जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं होगा तब तक कुछ कह पाना मुश्किल है, लेकिन जो प्रीवियस वैकेंसी आई हुई थी उसके एक्सपीरियंस के आधार पर आपको बताया जा रहा है। इसमें हो सकता है कि कंप्यूटर से रिलेटेड भी जानकारी आपसे मांगा जा सकता है, क्योंकि लिपिक का पद है तो हो सकता है, क्योंकि आज जो है क्लर्क का भी पद यहाँ पे आपको जो है कंप्यूटर पे ही करना पड़ रहा है, तो हो सकता है। साथ ही साथ इसकी भर्ती की रिगार्डिंग अभी कुछ जानकारी नहीं आई हुई है, लेकिन कैबिनेट में मंजूरी मिल जाने का मतलब ये होता है कि भर्ती जो है जल्द से जल्द निकाली जाएगी। अब ये भर्ती जो है कौन सा एजेंसी को दिया जाएगा, कौन सा बोर्ड को दिया जाएगा, इसके लिए कोई भी डिटेल्स नोटिफिकेशन नहीं है और ना ही कोई सूचना जानकारी दिया गया है। केवल इसके बारे में आप देखेंगे कि ट्विटर के माध्यम से यहाँ पे जानकारी निकाली गई है। तो इतना समझिए कि अब जो है बिहार में जो शिक्षा कार्यालय है, जो भी शिक्षा स्थानीय अधीनस्थ कार्यालय है, उसमें जो है भर्ती ली जाने की बात कही जा रही है, लेकिन कब तक होगी इसके रिगार्डिंग हम भी कुछ नहीं कह सकते हैं। आप वेट करिए, जैसे ही इसकी रिगार्डिंग कोई अपडेट आएगा तो आपको बताने की कोशिश करेंगे। अब इस साल तो आज से आप नहीं रख सकते हैं क्योंकि साल ख़त्म होने वाला है और अगली साल हो सकता है कि 2023 में जनवरी या फिर फरवरी में इसका जो है भर्ती आ सकती है, जहां तक मैं समझता हूं। ठीक है, तो ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। जैसे ही इसके रिगार्डिंग अपडेट आता है तो आपको सबसे पहले बताने की कोशिश करेंगे, लेकिन इतना समझिए कि बिहार का जो शिक्षा विभाग है उसमें जो भी अधीनस्थ कार्यालय है, क्षेत्रीय कार्यालय है, उसमें भर्ती ली जाएगी लिपिक की, जिसमें तीन अलग अलग यहाँ पे पोस्ट रखे गए हैं, जैसे कि मैंने आपको क्लियर करके बताया। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जहाँ से जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं कि इनको 27 दिसंबर 2022 को जो है निर्णय लिया गया है और इसके बारे में जो है एक छोटा मोटा यहाँ पे नोटिफिकेशन भी रिलीज किए गए हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस तरह के जो भी वैकेंसी आती है उसके बारे में आपको हम बताते रहते हैं, तो प्लीज़ आप हमें सोशल मीडिया भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि twitter, instagram या फिर facebook, जहाँ भी आप फॉलो करना में कंफर्टेबल है तो वहाँ भी फॉलो करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं।